चलिए बात करते हैं पुरानी। तो पता नहीं हमेशा की तरह <laughs> ये वीडियो अपलोड हो नहीं हो, ये तो सब मालिक के ऊपर है। हमें क्या है, हमें तो बस बोलना है। मसला यही है कि सब कुछ ख़त्म हो गया था। द्रौपदी पांचाल की रानी पड़ी हुई थी निश्चेट। निश्चेट मतलब अंदर कोई जान नहीं, कोई काम नहीं, बस सांस ले रहे हैं। पूरे पांचाल में सिर्फ विधवाएं थीं, पुरुष इक्का दुक्का दिखते थे, बच्चे अनाथ थे और ऐसे ही चल रहा था। तभी श्री कृष्ण वहाँ आए और पांचाली यानी कि द्रौपदी उन्हें देखते ही रो पड़ी और जाके एकदम से लिपट गई। श्री कृष्ण ने उनके बालों को सहलाया और बताया कि ठीक है, यही होना था, यही सत्य है। ये बड़ी छोटी सी बात है जिसे समझना चाहिए हर किसी को। बट द्रौपदी ने बोला कि हम तो ये नहीं चाहते थे। तब कृष्ण बोले कि अगर तुम ये नहीं चाहती थी तो तुम्हें कर्ण को अवसर देना चाहिए था अपने स्वयंवर में, तुमने उसे अपमानित किया। खैर ये भी बात गई, कोई बात नहीं। कर्ण तो दानवीर कर्ण थे ही, उनकी कीर्ति किसी द्रौपदी के हाथ में नहीं थी, ये भी एक सत्य है। उसके बाद जब अर्जुन ने ब्याहा और कुंती ने बोला कि पांचों से बराबर बांट लो, तो इसे मना करना चाहिए था। कृष्ण बोले द्रौपदी को कि तुमने तब भी मना नहीं किया, फिर भी ठीक था, तब भी शायद कुछ नहीं होता ऐसा। फिर आगे बात बढ़ी और दुर्योधन आया और द्रौपदी ने बोला कि अंधे का बेटा तो अंधा ही है। और ये बात महाभारत को सिद्धार्थ करने के लिए, चरितार्थ करने के लिए पूरी तरह पूरी तरह जो है अपने आप में पूर्ण थी।
और तब कृष्ण ने बोला, अगर तुमने उस समय अपनी जीभा पे थोड़ा सा, वो क्या कहते हैं, विराम लगाया होता या कंट्रोल किया होता तो शायद ये महाभारत नहीं होती। मगर ये होनी तो थी, जैसा कि हम लोग जानते हैं, ये सब तो कारक थे। लेकिन फिर भी ये सारी बातों का उद्देश्य ये है कि अगर आज के समय में सोचा जाए तो जो मानव है उसका जहर उसके दांतों में नहीं है, उसके शब्दों में है। और इस चीज़ को हमेशा याद रखिए, अच्छी बात बोलिए, अच्छी वाणी सुनिए और अच्छे से लोगों से बात करिए। यही सत्य है। ये हो जाएगा तो ना आपको किसी से समस्या होगी, ना किसी को आपसे समस्या होगी। चलिए धन्यवाद। ये अगर पोस्ट होता है तो अच्छी बात है, लाइक कमेंट और पता नहीं क्या क्या जो भी सब्सक्राइब सब जो भी है देख लीजिए आप लोग।